में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Aldactone T 5 Tablet दो दवाओं से मिलकर बना है, जिसका इस्तेमाल शरीर में पोटेशियम के संतुलन को बनाए रखते हुए अतिरिक्त तरल के स्तर को कम करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग इडिमा, द्रव अधिभार और उच्च रक्तचाप के कुछ मामलों के इलाज के लिए किया जाता है। रात में बार बार पेशाब आने से बचने के लिए Aldactone T 5 Tablet को सुबह भोजन के साथ लेना सबसे अच्छा होता है। बेहतर परिणामों के लिए इसे रोजाना एक ही समय पर लेने की सलाह दी जाती है। खुराक और आप इसे कितनी बार लेते हैं, यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं। आपका डॉक्टर तय करेगा कि आपको अपने लक्षणों में सुधार करने की कितनी आवश्यकता है। आपको यह दवा तब तक लेनी चाहिए जब तक यह आपके लिए निर्धारित है। निर्जलीकरण इस दवा का बहुत ही सामान्य दुष्प्रभाव है। यह रक्त में कैल्शियम, सोडियम और मैग्नीशियम के स्तर को कम कर सकता है। इसलिए इस दवा का उपयोग करते समय किडनी के कार्य और इलेक्ट्रोलाइट्स की नियमित निगरानी महत्वपूर्ण है। यदि ऐसा होता है तो बैठने की स्थिति से धीरे धीरे उठें या वाहन चलाने से बचें, इससे चक्कर या थकान हो सकती है। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीवर या किडनी की कोई बीमारी है। अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं। आपको अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि वे इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।